हेलो तोसतो कैसे हैं आप सभी उम्मिद करता हूँ आपसी बहुत अच्छे होंगे तो आज के स्पीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ग्लास 12 इंगलेश के सप्लामेंटरी चेप्टर का दूसरा चैप्टर आज के स्पीडियो में हमपढेंगे तो देखे सप्लामेंटरी का पहला चेप्टर हमने completely आपको जो important question है वो पढ़ा दिया है आज हम दूसरा चेप्टर जो पढ़ने वाले हैं जो है the tiger king इसका हम किवल most important question देखेंगे जो 2024 की board exam में पूछने के बहुत जादा chances है तो उनी type के question को हम देखेंगे मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि देखेंगे यह सभी very important है तो अभी आप copy pen लेकर बैठिए इन सभी को समझते जाए हिंदी भी इसका समझिए और उसके बार notes में लिखते हुए चलेंगे ठीक है हलके में नहीं ले रहा है ठीक है बहुत सा ऐसे student में देख रहा हूँ कि हिंदी हो चाहें इंगलिस हो उनको अलग कुछ चाहिए दो नंबर वाला उनको बता दिया जा रहा है जैसे जो क्या होता है direct to indirect speech बता दिया जा रहा है दो नंबर पे बहुत जादा ध्यान दे ठीक है न, पचास नमबर आपको इनी सब से मिलने वाले हैं, जो question के answer लिखने से, तो ध्यान दीजिए आप, तो चलिए हम start करते हैं, वैसे जिनको ध्यान देना है वो तो करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हमने ले लिया है, question number one, question number one हमसे क्या कहता है, कहता है, who was tiger king, मतलब tiger king क आना जाता है, ठीक है, उसका नाम ये क्यों पढ़ा, इसके बारे में, तो इसमें दो चीजिए आप से पूछा गया, कि tiger क्यों कौन है, और उसका ये नाम क्यों पढ़ा, ठीक है, तो अब हम बता दें आपको, सबसे पहली बात, कि आप इस chapter का important question पढ़ रहे हैं, तो कोई बात नहीं, यदि आपको इसका पूरा आपको हिंदी में अनुवाद करके, मतलब कहानी आपको याद है, तो अच्छी बात है, यदि ना याद हो, तो हिंदी में एक पर इसकी chapter की कहानी सुन लीजिएगा, फिलाल तो अभी आपको answer में बता रहा हूं, तो थोड़ा बहुत समस्में आएगा, ठीक है, तो देखें, यहाँ पर हमने कहा रहा है, कि जिलानी जंग जंग बहादूर, दकिंग आफ प्रतिबंद पूरम, वास्त टाइगर किंग, मतलब यहाँ पर कहा गया, कि जो जिलानी जंग जंग बहादूर है, वो क्या है, टाइगर किंग, मतलब ज प्रतिबंद पुरम के राजा है जिनका नाम है जिलानी जंग्योंग बहादूर तो वही बात कहा गया कि जो टाइगर किंग है वो जिलानी जंग्योंग बहादूर है जो कहा के राजा है किंगा प्रतिबंद पुरम जो प्रतिबंद पुरम के राजा है ठीके उसके बात कहा क when he just 10 days old मात्र वो जब मात्र वो जब 10 साल के थे he asked intelligent question to the astrologer उन्होंने जो क्या है जो जो तिसी है उनसे इन्होंने intelligent बुद्धी मता question एक किया ठीक है और उस question में इन्होंने जानते हैं क्या कुछा कि मेरी मिर्त्यू कब होगे या किस से होगे तो उसके बाद ही and was told और जो astrologer है जो तिसी है उसने कहा ठीक है and was told और उन्होंने कहा that की he would be killed by a tiger आपकी जो मृत्ती होगी वो एक tiger के द्वारा होगी a hundred tiger जो सवा tiger होगा वो आपको मार देगा ऐसा कहा गया था उसके बाद he altered late tiger babers मतलब he altered क्या कहा रहा है let's tiger babers इसका मतलब यह है कि he मतलब वह वह मतलब कौन जो tiger king है मतलब प्रतिबंध पुरम के जो राजा है उन्होंने कहा कि tiger babers मतलब tiger जो है जो बाग है वो सौधान हो जाए ठीके क्यों सौधान हो जाए he decided to kill hundred tiger ठीक है क्योंकि जो राजा था प्रतिबंध पुर्यम का उसने डिसाइड किया था कि मैं 100 टाइगर को 100 बाग को मार दूंगा ठीक है So he got the name of Tiger King जिससे Tiger King उसका नाम पड़ा तो मैं यासा करता हूँ आपको समस में आ गया होगा कुल मिला जुला करें यहाँ पर यही बात बताया गया कि जो Tiger King था ना वो क्या कहा था कि 100 टाइगरों को मैं मार दूंगा ठीक है क्यों ऐसा हुगा था जब हो 10 सल का था तो उसने अस्ट्रोलोजा रहे हुए थे तो उनसे क्वेस्चन पूछा था कि मेरी मृत्यू कब और किस से होगी तो जो जोतिसी है उन्हों ने कहा था कि आपकी मृत्यू होगी एक Tiger के द्वारा एक बाग के द्वारा और स्ववा जो Tiger होगा वो आपको मार देगा ठीक है इसके लिए इन्हों ने क्या कहा था तब जाकर वही बात यहां पर कहा गया है कि जिलानी जंग जंग बहादू जा प्रतिबंध पुरम के राजा है when he decided just 10 days old जब वो मात्र 10 साल के थे ठीके he asked intelligent question to the astrologer उन्होंने एक बुद्धि मत्ता पूर्वा question किया था किसे astrologer से and what's told dad और astrologer ने कहा that he would kill by a tiger आपके मिर्त्य एक tiger के द्वारा होगी he altered less tiger बेबस और जो राजा है उन्होंने कहा किसको कि टू tiger है बाग है वो सावधान हो जाए he decided to kill 100 tiger कि मैं 100 tiger को मार दूँगा ठीके जब मैं मार दूँगा तो मैं विज़े हो जाऊंगा ना क्योंकि 100 tiger से मिर्त्य होने वाला है थोड़ा से मैं फास्ट चल रहा हूं ठीके अगर आपको थोड़ा सा तेज लग रहा होगा तो कोई बात नहीं थोड़ा से समझने का प्रयास कीजिएगा ठीके तो अगला आता है दूसरा हमारा question ठीके थोड़ा सा काम है यसलिए मैं कहा रहा हूं अगला आता है why did the tiger king decided to marry मतलग tiger king ने क्यों decide किया साधी करने के लिए तो देखें यहाँ पर कहा जा रहा है the tiger king decided to marry because मैं इधार आ जा रहा हूं ठीके यहाँ पर कहा जा रहा है why did the tiger king decide to marry मतलग tiger king जो है वो साधी करने के लिए क्यों decide के क्यों निष्चे किये तो यहां पर का रहा है the tiger king decided to marry tiger king ने साधी करने का निष्चे किया because he state had run out the tiger उनके जो राज्य है उनके राज्य में क्या होगा दा run out the tiger मतलब जो बाग थे वो समात हो गए थे क्योंकि उन्होंने मार दिया था बागों को ठीक है and he needed to kill 13 tiger और उन अभी भी 30 टाइगरों की जरूरत थी क्योंकि उनको मारना था 70 को मार दिये थे 30 को मारना था more in order to prove the astrologer wrong ठीक है and and defeated death मतलब defend death मतलब इसका मतलब क्या हुगा more in order to prove the astrologer wrong मतलब 100 गर 100 टाइगर को मार देते हैं तो जो जोतिसी है उसकी बात असत्य हो जाएगी और defeat death और वो अपने मृत्तिव पर विजय पालेंगे ठीक है उसके लिए तो उसके लिए फिर से का जा रहे ही intention was to find a girl of a royal family मतलब उनका intention यह था मतलब यह था कि वो क्या करे find two girl जो लड़की से साधी करें वो क्या हो a royal family वो एक अमीर घर की राज्य घराने की family की हो और उसके बाद of a state with a large tiger population और उसके उस लड़की के राज्य में मतलब लार्ज मतलब बहुत अधिक संख्या में क्या हो टाइगर हो बाग हो मतलब उन्होंने simple हैं मैं बताओं तो उन्होंने जो टाइगर की हैं उन्होंने यह सोचा कि मेरे राज्य में तो टाइगर समाप्त हो गये हैं तो म में उसके राज्य में भी जाकर tiger का सिकार करूँगा ठीक हप्या हंटिंग करूँगा और मैं विजय पालूँगा तो इसलिए इन्होंने साधि करने का निश्चे किया मैं आसा करते हूं समझ के होंगे आते हैं तीसरी question पर इसको बताना की दोबारा तो ज़रुद है नहीं ठीक है ना आप पढ़ेंगे भी तो आपको समस्में आ जाएगा ठीक है अगला आता है हमारा तीसरा क्वेस्चन है कि यहां पै जो रायता था ठीक है दब किंग यहां पैवा किया आप किया था जो राका था था ठीक दब किंग purpose to give his son आप his birthday मतलब जो राजा के बेटा था उसका क्या था? birthday था जनम दिन था तो लाजनदीन पर राजा सोच रहा था कि राजा परफेक्टली कौन सा gift उसको दे ठीके और जो gift दे रहा है वो क्यों दे? क्या gift दे? सभसे पहली बात वो अपने पुतर मतलब जो उसका बेटा था उसको कौन सा गिफ्ट मतलब क्या गिफ्ट दें और उसके बाद क्यूं यही हम गिफ्ट दें यह question पूछा गया था तो राजा ने यही सोच रहा है थे ठीके तो वही बात यहां पर एंसवक आ जा रहा है कि the king bought a wooden twice tiger as a perfect birthday gift for his son मतलब यहां पर कहा गया कि the king bought a wooden twice tiger मतलब जो राजा है उन्होंने tiger जो tiger वाला खिलावना था बाग के खिलावना मतलब लक्डी से बना हुआ बाग का खिलावना खरीदा as a perfect gift perfect birthday gift for his son और उन्होंने ऐसा सोचा था कि मेरे पुत्र के लिए यह जननदीन का यह gift perfect रहेगा लेते हैं because क्योंकि he hunting hundred tiger because क्योंकि उन्होंने hundred tiger को मारा था hunting किया था सिकार किया था and famous for his hunting और वो जो राजा थे वो hunting सिकार के लिए ही जाने जाने लगे उसलिए उन्होंने सोचा कि मैं अपने लड़के को tiger वाला क्या होता है खिलावना दूंगा तो और भी अच्छी बात ह लोगे उसको भी अच्छा कुछ सीखने को मिलेगा तो इस तरीके से उन्होंने किया था तो देखे यह हुआ आपका इस चेप्टर का most important question जो कि आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है आपको इन सभी को याद कर लेना है ठीक है अपने सिंत रही है आपको skin sort करने का मुखा मिले ठीक है पर अंतुमें यही कहूंगा कि यदि आपको समस्व में आ गया है तो वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा अब मैं खास कर यह कहना चाहूंगा कि अभी तक आप यह वीडियो देख रहे हैं तो मैं क ऐसे ही पढ़ाई करते रहें मिलते एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद